Unearthed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Unearthed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे अनअर्थ किया गया हो या जो अनअर्थ किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Unearthed कह सकते हैं। इसके अलावा अनअर्थ का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल यानी कि सेकंड और थर्ड फॉर्म भी होती है Unearthed. और अनअर्थ का अर्थ होता है खोजना, पता लगाना, खोदना, खोद कर निकालना, खोज कर निकालना, अचानक पा जाना या धरती में से निकालना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने अटारी से चित्र का पता लगाया या चित्र को खोजा, तो आप कहेंगे I unearthed the portrait from the attic. I unearthed the portrait from the attic. या अगर आप ये कहना चाहें कि कुत्ते ने कुछ हड्डियां निकाली हैं या खोद कर निकाली हैं, तो आप कहेंगे the dog has unearthed some bones. The dog has unearthed some bones.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।